हार्ट अटेक होने के बाद जब हास्पिटल से डिश्चार्ज होते हैं तो आने वाले महीनों में और सालों में फिर से इस प्राब्लम के होने के चांसे बहुत होते हैं इसलिए हमें कुछ प्रिकॉशन से रहने के साउधानी बरतने चाहिए जैसे कि हमें मेडिसिन रेगुलर लेना चाहिए जो प्रिस्ट्राइब है खास कर ब्लड थिनर, पोलेश्टराल को कम करने की दवाई और कुछ एंटी अन्यानल ड्रग जो प्रिस्ट्राइब के जाते हैं उसको रेगुलर लेना होते हैं दूसरा महत्वपुम्ब चीज है कि हमें risk factor को पर जोगी है मतलब कि smoking या किसी प्रकार से tobacco को यूज करना होता है diabetes को control में रखना होता है blood pressure को control में रखना होता है अपने cholesterol लेवल को control में रखना है तीसरा महतुकूंग चीजी है कि हमें रेगुलर 40-45 मिनट ब्रिस्क वाप करते रहना चाहिए रेगुलर एक्सरसाइज प्रोड्राम बनाना होता है जरूरी नहीं है कि सुबह ही यानि कि मॉर्निंग वाप करना है दिन में जब भी टाइम मिले 40-45 मिनट खाली वेट में ब्रिस्क वाप करते रहना चाहिए हफते में चार से पांस दूरी चौथी बहुत महतुकूंग चीज है कि कभी भी एक्सरसाइज के दौरान या बैठे-बैठे या खाना खाने के बाद कोई ऐसे सिंटम हो जैसे जाना शांस फूलना इन चीजों पर इन सिंटम पर ध्यान देते रहना चाहिए और हमेशा अपने पास सब्लिंग्वल नाइट्रेट के नाम से जो दबाई आती है हमेशा रखना चाहिए जब कभी ऐसे कोई सिंटम हो फाइब मिलिग्राम की टेबलेट टंग के नीचे रख अपना चाहिए जब तक है कि वो शिंटम देसे पिरना हो